क्लाउड्स तो आपने आसमान में बहुत देखे होंगे और आप उनके बारे में बहुत कुछ जानते भी होंगे, पर क्या आप Cloud Computing के बारे में जानते हैं?
नहीं।
वेल, Cloud Computing को मैंने आज की वीडियो में फुल डिटेल्स में समझाया हुआ है, तो इस वीडियो के एंड तक ज़रूर देखना। So let's continue to today's learning. Cloud Computing अगर मैं मोस्ट सिंपल वर्ड से समझाऊं तो जब आप अपना डेटा किसी एक सर्वर में स्टोर कर देते हो और फिर जब भी आपको उस डेटा की ज़रूरत पड़ती है तो आप इंटरनेट के थ्रू सर्वर को रिक्वेस्ट भेजते हो और फिर आपको आपका डेटा वापस मिल जाता है। तो इसी प्रोसेस को हम Cloud Computing कहते हैं। चलिए अब इसे एग्जाम्पल्स के थ्रू और इफिशिएंटली समझते हैं। फॉर एग्जाम्पल, आप पांच दोस्त हो और आप सभी के पास ना कुछ ना कुछ डेटा है और आप उस डेटा को अपने स्टोरेज डिवाइस में सेव नहीं करना चाहते क्योंकि इससे वो लॉस्ट हो सकता है। तो फिर आपने क्या किया और आपके सभी दोस्तों ने क्या किया कि अपना डेटा किसी एक सर्वर में स्टोर कर दिया और फिर जब भी आपको उस डेटा की ज़रूरत पड़ती तब आप इंटरनेट के थ्रू सर्वर को रिक्वेस्ट करते और आपको आपका डेटा वापस मिल जाता। गाइस, इसी को हम Cloud Computing कहते हैं। गाइस, अगर आप रियल लाइफ में देखो तो यूट्यूब और ऐसे कई प्लेटफॉर्म्स भी Cloud Computing का ही यूज़ करते हैं। फॉर एग्जांपल, अगर कोई भी आदमी अपनी वीडियो यूट्यूब में अपलोड कर देता है तो वो वीडियो यूट्यूब के सर्वर में अपलोड हो जाती है। फिर फॉर एग्जांपल अगर आपको वह वीडियो देखनी है तो आप यूट्यूब के सर्वर को उस वीडियो को देखने के लिए रिक्वेस्ट भेज, भेजते हो कि भाई मुझे ये वीडियो देखनी है, और फिर सर्वर आपको उस वीडियो का एक्सेस दे देता है और फिर आप उसको आराम से देखते हो। तो क्या यहाँ पर हुआ क्या कि सारा का सारा डेटा यूट्यूब के सर्वर में स्टोर है, ठीक है। तो फॉर एग्जांपल किसी को भी, आपको या फिर किसी को भी उस डेटा की ज़रूरत पड़ती है तो फिर आप सर्वर को उस डेटा की रिक्वेस्ट सेंड कर देते हो, फिर सर्वर आपको उसका एक्सेस दे देता है। सो आई थिंक अब तो Cloud Computing पूरी तरह से क्लियर हो गया होगा। तो गाइस, समझते हैं अब Cloud Computing के टाइप्स के बारे में। तो डिप्लॉयमेंट के बेसिस पर, यानी कि जिसे क्लाउड का एक्सेस मिलना हो उस बेसिस पर क्लाउड चार तरह के होते हैं। पहला पब्लिक क्लाउड, दूसरा प्राइवेट क्लाउड, तीसरा हाइब्रिड क्लाउड और चौथा community cloud. Guys, public cloud मतलब जब भी कई सारे यूजर्स एक ही क्लाउड में अपना डेटा शेयर करते हैं तब उसे हम पब्लिक क्लाउड कहते हैं। आप इसे ऐसे भी समझ सकते हो कि आपके पास कुछ डेटा है और आपके दोस्तों के पास भी कुछ डेटा है, तो आप सभी लोगों ने क्या किया कि अपना डेटा एक पार्टिकुलर क्लाउड में ही अपना सारा डेटा स्टोर कर दिया, तो उस क्लाउड को हम पब्लिक क्लाउड कहते हैं क्योंकि उस क्लाउड में कई सारे लोग अपना डेटा एक साथ ही स्टोर कर रहे हैं। Generally public cloud individual users और छोटी मोटी कंपनीज और ऑर्गेनाइजेशंस के द्वारा ही यूज़ किए जाते हैं। इसके कुछ एग्जाम्पल्स आपको बता दूँ तो Amazon web services, Microsoft Azure E T C और ऐसे कुछ एग्जाम्पल्स हैं, ठीक है। तो अब नेक्स्ट आता है प्राइवेट क्लाउड। तो इसमें क्या होता है कि क्लाउड ही आपका खुद का होता है। यस गाइस, जैसे कोई भी कंपनी वगैरह है तो उसका क्लाउड अपना पर्सनल होता है। फॉर एग्जांपल जैसे मैंने आपको अभी यूट्यूब का एग्जांपल बताया, तो यूट्यूब के पास बहुत सारा डेटा है, तो यूट्यूब उस डेटा को किसी पब्लिक क्लाउड में स्टोर करने के बजाय पर्सनली सर्वर्स खरीद लेता है जो कि उसके खुद के सर्वर्स होते हैं और उन्हें मैनेज भी करता है और एक प्रकार से खुद का ही क्लाउड स्टेब्लिश कर लेता है और उसके अंदर अपना सारा डेटा स्टोर कर लेता है। तो इससे क्या होता है कि सारा डेटा उसके खुद के ही सर्वर्स में होता है, तो सिक्योरिटी इशूज़ काफ़ी कम होते हैं। जबकि पब्लिक क्लाउड में कोई एक कंपनी अपना क्लाउड स्टेब्लिश करती है और ढेर सारे लोग उस क्लाउड में अपना डेटा स्टोर करते हैं, बट प्राइवेट क्लाउड में पूरा क्लाउड ही आपका खुद का होता है। बट हाँ, इसमें कुछ लिमिटेशंस होती हैं, जैसे इसमें आपको कॉस्ट ज़्यादा पड़ जाएगी बिकॉज सर्वर्स और मेंटेनेंस आपका सबका खुद का ही है, बट पब्लिक क्लाउड में ना वो क्लाउड ही किसी दूसरे का होता है तो बट हाँ, ये सिक्योरिटी इशूज़ इसमें कम होते हैं पब्लिक क्लाउड की जगह पर, तो सबके अपने अपने बेनिफिट और एडवांटेजेस हैं। तो आई थिंक अब इन दोनों के बीच में डिफरेंस क्लियर हो गया होगा और आपको दोनों ही अच्छे से समझ में आ गए होंगे। चलिए अब चलते हैं नेक्स्ट वाले की तरफ, हाइब्रिड क्लाउड। गाइस, हाइब्रिड क्लाउड मतलब एक प्राइवेट और एक पब्लिक क्लाउड दोनों के कनेक्शन को ही हम हाइब्रिड क्लाउड कहते हैं। हाइब्रिड क्लाउड के अंदर प्राइवेट और पब्लिक क्लाउड दोनों ही आ जाते हैं। गाइस, कंपनीज क्या करती हैं कि हाइब्रिड क्लाउड में अपना जो भी डेटा प्राइवेट क्लाउड में रखना होता है तो उसे प्राइवेट कर देती हैं, और जो भी पब्लिक क्लाउड में रखना होता है तो उसे पब्लिक क्लाउड में ही रख देती हैं। हाइब्रिड क्लाउड को कंपनीज ऐसे ही मोस्टली यूज़ करती हैं। अब बस इतना समझ लो कि जो भी सेंसिटिव डेटा होता है और इन्फॉर्मेशन होती है, इन्हें कंपनीज प्राइवेट क्लाउड में स्टोर कर देती है, और जो कुछ डेटा पब्लिक क्लाउड में स्टोर करना होता है, क्योंकि इससे कुछ कॉस्ट भी कमाती है, तो उसे वो पब्लिक क्लाउड में ही स्टोर कर देती है। सो गाइस, अब अगला क्लाउड आता है कम्युनिटी क्लाउड। तो जब इसमें कई सारी कंपनीज या ऑर्गेनाइजेशंस जिन्हें एक ही तरह के काम करने होते हैं और उनकी एक ही तरह की ज़रूरतें भी होती हैं या फिर एक ही कम्युनिटी ही होती है, तो जब भी वो एक पर्टिकुलर क्लाउड से कनेक्ट करते हैं तो और उसमें अपना सारा डेटा स्टोर करते हैं तो उसे हम कम्युनिटी क्लाउड कहते हैं। चलिए अब सभी क्लाउड के कुछ एग्जाम्पल्स भी देख लेते हैं। तो पहला आता है पब्लिक क्लाउड। तो इसके कुछ एग्जाम्पल्स हैं Microsoft Azure, Amazon web services और ऐसे ही कुछ प्राइवेट क्लाउड के V M ware, hyper V T C. और अगला आता है हमारा हाइब्रिड क्लाउड, यानी कि इसके भी आप माइक्रोसॉफ्ट एज़ोर और ए डब्ल्यू एस इसी को रख लो, ठीक है। नेक्स्ट आता है अपना कम्युनिटी क्लाउड। तो गवर्नमेंट और हेल्थ केयर और कुछ प्राइवेट इंडस्ट्री कम्युनिटीज़ ही इस क्लाउड का यूज़ करती हैं। Well guys, cloud service models को भी हम आगे क्लासीफाई कर सकते हैं, बट गाइस इनके बारे में मैं आगे आने वाली वीडियोस में आपको डिटेल्स में समझाऊंगा। बट I think अभी मैंने आपको Cloud Computing और उसके टाइप्स के बारे में जो कुछ भी बताया वो आपको काफ़ी अच्छे से समझ में आ गया होगा। और तो और मैं इस चीज़ पर एक पूरी सीरीज़ ही लाने वाला हूँ, ऐसे ढेर सारे टेक्निकल टॉपिक्स के ऊपर आपको काफ़ी ज़्यादा नॉलेजेबल वीडियोज़ मिलने वाली हैं। तो अगर आप उन सबको मिस नहीं करना चाहते और तो अभी के अभी चैनल को सब्सक्राइब कर देना और बगल वाले बेल आइकन को भी दबा देना। और अगर आज की वीडियो अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक ज़रूर कर देना। मिलेंगे फिर अगली वीडियो में बहुत ही जल्द। Thanks for watching.